Welcome friends, Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस नए वीडियो सेशन में आप सभी के लिए गुड न्यूज़ लेकर के आया हूं। बहुत अच्छी खबर आई है vyapam की ओर से, जो कि आना ही था। जो कि दोस्तों, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं प्री बीएड प्री डीएलएड के लिए, तो उसके लिए छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल की ओर से प्रवेश पत्र जारी कर दिया गया है, उससे संबंधित प्रेस विज्ञप्ति जारी हुआ है। तो चलिए चलते हैं ऑफिशियल notification पर। तो दोस्तों, हम आ चुके हैं पूरी तरीके से छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर की ऑफिशियल notification पर। यह notification 24/6/2024 अर्थात आज ही रिलीज़ हुआ है, जिसमें स्पष्ट रूप से बताया गया है कि प्री बीएड प्री डीएलएड के लिए जो है एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है, उसके लिए प्रवेश पत्र जारी किया कर दिया गया है, जिसका एग्ज़ाम जो रखा गया है दोस्तों जो है 30/6/2024 दिन रविवार को रखा गया है। अगर हम लोग इसके एग्जाम की बात करें तो ये दोनों शिफ्ट में होने वाला है, मॉर्निंग शिफ्ट में भी होने वाला है और ये आफ्टर शिफ्ट में भी होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकेंगे कि ये दो पालियों में होगा, जिसमें आप प्रोफाइल जो है आप चेक कर सकेंगे और 24/6/2024 से यह स्टार्ट हो चुका है। प्रवेश पत्र आप डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकेंगे। स्टार्टिंग में अभी सर्वर समस्या हो सकती है, तो थोड़ा सा आज नहीं हो रहा है तो उसको थोड़ा सा वेट कीजिए, कल आप उसको ओपन करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि सबसे दोस्तों सबसे ज़्यादा जो है अभी प्री बीएड प्री डीएलएड में ही जो है फॉर्म गया हुआ है, तो इसमें तगड़ा कंपटीशन है, तो आप भी अपना प्रिपरेशन अच्छे से रखिए। अगर आपका admit card डाउनलोड करने से कोई भी समस्या आ रही है दोस्तों, तो इसमें हेल्पलाइन नंबर दिया गया है ये वाला और आपका ये वाला eight two six nine eight zero one nine eight two, इस पर भी आप संपर्क कर सकते हैं, या फिर इसके ऑफिशियल जो ऑन हेल्पलाइन नंबर है zero double seven one two nine seven two seven eight zero पर भी आप जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, आपको एग्ज़ाम सेंटर में आपको एक घंटे पूर्व ही उपस्थित होना है, और अगर आपके admit card में अगर कोई जो है किसी भी प्रकार का फ़ोटो नहीं है रंगीन तो और सिग्नेचर नहीं आ रहा है, तो आपको दो कलर फ़ोटो आपको ले जाना है अपने साथ परीक्षा केंद्र में। ठीक है, तो और उसके साथ साथ आपको एक आईडी प्रूफ तो ले जाना ही है हर व्यक्ति को, जो जिसमें फ़ोटो आपको दिखता हो। ठीक है, जिसमें आपका मतदाता परिचय पत्र हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, पासपोर्ट है, या फिर विद्यालय द्वारा कोई भी जिस महाविद्यालय में आपने पढ़ा है, पढ़ रहे हैं, उसका परिचय पत्र भी चलेगा। साथ ही साथ दोस्तों फोटो अंक सूची जो है मूल जिसमें फ़ोटो हो ये जो है चलेगा। ठीक है, लेकिन इसमें जो है फ़ोटो कॉपी नहीं चलेगा, इस चीज़ को आप ध्यान रखिए। ठीक है, तो आप इसमें अपना admit card कैसे डाउनलोड कर सकेंगे दोस्तों, तो सबसे पहले आपको आना होगा आपका आपको vyapam के ऑफिशियल साइट पर। यहाँ पास आपको admit card के तो दोस्तों हम आ चुके हैं vyapam के ऑफिशियल साइट पर। यह इसका होम पेज है, जहां पास आप देख सकते हैं कि ऊपर में ही जितने भी notification है आपको देखने को मिल रहा होगा। सबसे टॉप में ही आपको देखने को मिलेगा प्री बीएड प्री डीएलएड प्रवेश परीक्षा के लिए। तो यहाँ पास आप देख सकेंगे, लेकिन हमको यहाँ पास क्लिक करेंगे तो इसका सिर्फ ऑफिशियल notification ही डाउनलोड होगा। तो हमको admit card डाउनलोड करने के लिए हमें थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाना है और क्या करना है, admit card वाला सेक्शन आपको दिखेगा, आपको यहाँ पास क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप admit card वाले सेक्शन पर आप क्लिक कर देते हैं तो आपको अगर सर्वर इशू आ रहा है तो आप एक बार जो है दोस्तों बैक जाइए, उसके बाद आपको जो है फिर से एक बार admit card पर जो है आपको फिर से यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद जो है आसानी से आपका खुल जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ पास जो है admit card का जो सेक्शन है वो खुल चुका है। अगर नहीं खुल रहा है तो पेज को आप जो है फिर से रिफ्रेश कीजिए। तो ऊपर नीचे में आपको देखने को मिलेगा जितने भी admit card जारी हुए हैं, तो ऊपर में ही टॉप को आपको देखने को मिलेगा pre B Ed pre D El Ed entrance exam के लिए प्रवेश पत्र के लिए जो है प्रवेश मतलब आपका प्रवेश पत्र। यहाँ पास भी आपको क्या करना है, सेम क्लिक कर देना है। फिर जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पास जो है एक साइट मिलेगा जिसमें आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल के क्या करना पड़ेगा, आप इसको ओपन करना होगा। तो अभी सर्वर जो है इशू है, सभी कैंडिडेट एक साथ इसमें अप्लाई कर जो ट्राई कर रहे हैं अपना admit card देखने के लिए, एग्जाम सेंटर देखने के लिए, तो कहीं ना कहीं जो है सर्वर स्लो हो जाता है। तो चलिए थोड़ा वेट कर लेते हैं फिर। तो इस तरीके का पेज आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर क्या करना है, आपको जो लॉगिन स्टेटस जो जगह है वहाँ पास ऊपर में आपको क्या करना है, अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना है, नीचे पासवर्ड डालना है और यहाँ पास लॉगिन कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप लॉगिन करते हो तो लॉगिन करने के पश्चात आपका जो है पेज जो है खुल जाएगा, जिसमें आपका होम स्क्रीन देखने को मिल जाएगा। दोस्तों जैसे ही होम स्क्रीन खुलेगा उसके बाद आगे क्या करना है देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पास आईडी जो है पूरी तरीके से लॉगिन हो चुका है। यहाँ पास जो है अब आपको क्या करना है, नीचे वाला आपको admit card का सेक्शन देखने को मिल रहा होगा, तो इस admit card पर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो एक नया पेज खुल करके सामने आ जाएगा दोस्तों, जिसमें आपको जो है आपका pre B Ed pre D El Ed आपको देखने को मिलेगा और साइड में जो है ब्लू कलर का admit card का लिखा होगा, उसमें आपको क्लिक करेंगे तो आपको जो है admit card जो है ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है आसानी से डाउनलोड कर सकेंगे अपना admit card. तो ये जानकारी आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइए। नेक्स्ट वीडियो में आपको ओ एम आर सीट कैसे भरना है इसके बारे में आपको डिटेल में बताने वाला हूँ और कौन-कौन सी सावधानियाँ आपको बरतनी है इस पर मैं टिप्स बताने वाला हूँ। साथ ही साथ कुछ क्लासेस जो बाकी है उस पर भी मैं रेगुलर क्लास लाने वाला हूँ। तो अभी थोड़ा सा कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा है तो थोड़ा सा आप कॉन्सेंट्रेट होकर ज़्यादा ध्यान दीजिए ताकि आप अच्छे नंबर ला करके दोस्तों गवर्नमेंट सीट में आप सिलेक्शन पा सकेंगे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। Take care, all the best, जय हिंद।